Hello everyone, welcome to ParkWay. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं semi conservative nature of DNA. आज से हम लोग डीएनए के बायोलॉजिकल प्रोसेसेस के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि डीएनए का नेचर कैसा है, डीएनए की रेप्लिकेशन कैसे होती है, डीएनए की ट्रांसक्रिप्शन कैसे होती है डीएनए से, और ट्रांसलेशन कैसे होती है। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल ParkWay को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ताकि आपको ऐसी ही और यूज़फुल वीडियोस हमेशा मिलती रहे। अगर आप लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं कि कम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए हम लोगों को अच्छा मैटर कहाँ से मिलेगा, तो इस समय आप लोग बिल्कुल ही सही जगह पे पहुँच चुके हो। हमारे चैनल ParkWay पे आपको मिलेगी हर कम्पिटिटिव एग्ज़ाम से जुड़ी हुई जानकारी और अच्छा स्टडी मैटर। इसीलिए हमारे चैनल को लाइक करें, हमारे वीडियोस को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब करते ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि कोई भी वीडियो आते ही सबसे पहले उसकी जानकारी आपको मिले। तो हमारा आज का टॉपिक है semi conservative nature of DNA. वो क्या है, उससे पहले हम लोग देखिए, सेमी कंजर्वेटिव नेचर डीएनए जो है वो डीएनए की replication से संबंधित एक टर्म है, जिसमें कहा जाता है कि जब डीएनए की replication होती है तो जो नए डीएनए मॉलिक्यूल बनते हैं उनमें एक स्ट्रैंड पुराना होता है और एक स्ट्रैंड नया होता है। तो वो है semi conservative nature of DNA. लेकिन उस मॉडल के अप्रूव होने से पहले तीन मॉडल थे जो डीएनए replication के लिए प्रपोज किए गए थे। वो मॉडल्स थे conservative nature of DNA, semi conservative and dispersive nature. अभी ये देखिए, ये आपको डायग्राम दिखाए गए हैं तीनों ही मोड ऑफ डीएनए replication के। ये आपको दिख रहा है कंजर्वेटिव मोड ऑफ डीएनए। इस कंजर्वेटिव मोड ऑफ डीएनए में आप क्या देख रहे हो कि एक ये जो डीएनए मॉलिक्यूल है बिल्कुल अलग है और ये जो डीएनए मॉलिक्यूल है एक से बिल्कुल अलग है। इसमें क्या कहते हैं, in conservative replication the original DNA strand stay associated with each other while the newly made DNA forms its own double helix. ये जो conservative model of DNA replication है, ये क्या कहता था कि replication हो जाती है तो जो तो हमारा पुराना डीएनए होता है उसके स्ट्रैंड्स आपस में इंटैक्ट रहते हैं। जैसे ये देखिए, ये है हमारा पुराना डीएनए या ओल्ड डीएनए मॉलिक्यूल, इसके जो दोनों स्ट्रैंड्स हैं वो आपस में इंटैक्ट रहेंगे और जो हमारा रेप्लिकेटेड डीएनए है, नया बना डीएनए है, उसके जो स्ट्रैंड्स हैं वो आपस में इंटैक्ट रहेंगे। तो ये है हमारा conservative mode of DNA replication. उसके बाद आ गया semi conservative mode of DNA replication. अब semi conservative mode of DNA replication में क्या कहते हैं कि semi conservative replication posits The creation of hybrid old new double helices. देखिए जो semi conservative mode of DNA replication है ये वाला, इसमें जो डीएनए मॉलिक्यूल बन रहे थे वो हाइब्रिड थे, नए और पुराने डीएनए मॉलिक्यूल के। जैसे देखिए यहाँ पे आपको ये दिख रहे हैं दो स्ट्रैंड है, एक पुराने डीएनए का, एक नए डीएनए का। इसमें जो दोनों डीएनए मॉलिक्यूल थे, एक नया डीएनए का मॉलिक्यूल आया और एक पुराना डीएनए का मॉलिक्यूल, उन दोनों के स्ट्रैंड्स जो थे उन्होंने आपस में वाइंडिंग कर ली, यानी कि जो दो डीएनए मॉलिक्यूल बने, जैसे कि ये, उसमें एक पुराना डीएनए मॉलिक्यूल का स्ट्रैंड था और एक नए डीएनए के मॉलिक्यूल का स्ट्रैंड था। तो ये है हमारा semi conservative nature of DNA या semi conservative model of DNA replication. Last में आ जाता है dispersive model of DNA replication, ये जो लास्ट में दिया हुआ। अब देखिए dispersive replication proposed molecules composed of randomized fragments and double new DNA। अब ये जो डिस्पर्सिव डीएनए मॉडल था इसमें क्या कह रहे थे कि जो डीएनए के दो मॉलिक्यूल्स बने हैं उनमें कहीं कहीं पे पुराने डीएनए के सैंपल लगे, कहीं कहीं पे पुराना डीएनए लगा हुआ है, कहीं कहीं पे नया डीएनए लगा है। जैसे ये देखिए, ये एक डीएनए मॉलिक्यूल हो गया, इसमें यहाँ तक तो लगा है पुराना डीएनए, फिर यहाँ तक लगा हुआ है नया डीएनए और फिर से लग गया पुराना डीएनए। इसका मतलब क्या है कि जो डीएनए के मॉलिक्यूल्स बने वो कॉम्बिनेशन थे नए और पुराने डीएनए के। लेकिन एक्सेप्टेड डीएनए मॉडल है वो है सेमी कंजर्वेटिव प्रोसेस। ठीक है जी, जो semi conservative model of DNA है ये एक्सेप्टेड डीएनए मॉडल है, क्योंकि ये एक्सपेरिमेंटली प्रूव भी हो चुका है। तो अब देखते हैं कि कौन से एक्सपेरिमेंट ने प्रूव किया था कि जो डीएनए replication है वो सेमी कंजर्वेटिव है। तो ये जो एक्सपेरिमेंट था, ये एक्सपेरिमेंट किया था मैथ्यू मेसेल्सन ने और फ्रैंकलिन स्टाल ने 1958 में। सबसे पहले आपको एक चीज़ समझनी होगी कि semi conservative nature of DNA होता क्या है। Semi conservative nature of DNA का मतलब है कि जब भी नए डीएनए मॉलिक्यूल बनते हैं तो उनमें एक स्ट्रैंड जो है पुराने डीएनए का होता है और एक स्ट्रैंड जो है नए डीएनए का होता है। इसको हम लोग बोल देते हैं semi conservative nature of DNA. और अब इस एक्सपेरिमेंट को प्रूव करने के लिए मैथ्यूज और फ्रैंकलिन ने क्या किया कि उन्होंने ई कोलाई बैक्टीरिया लिया, ठीक है, ई कोलाई बैक्टीरिया लिया और उसको एक न्यूट्रिशन मीडियम में ग्रो किया जिसमें नाइट्रोजन 15 जो आइसोटोप था वो बहुत ज़्यादा अबंडेंट था, और उन्होंने उस बैक्टीरिया को मल्टीपल जनरेशन्स तक ग्रो किया। क्योंकि अब वो अच्छी तरह जानते थे कि ई कोलाई जो है डिवाइड कब करता है, सेल डिवीजन उसमें कब होती है, तो वो थोड़े थोड़े टाइम बाद सैंपल लेके चेक करते रहते थे।
अब वो यूज़ करते थे सेंट्रीफ्यूगेशन मेथड। इसमें क्या होता था कि हर एक मॉलिक्यूल के अपने अपने बैंड बन जाते थे, और क्योंकि हमारा जो डीएनए है उसमें नाइट्रोजनस बेस होते हैं तो उसमें डीएनए भी आता था। अब उसके बाद उन्होंने क्या किया कि मल्टीपल जनरेशन्स तक एरिया को ग्रो करने के बाद उनका जो न्यूट्रिएंट मीडियम था वो चेंज कर दिया। ये देखिए, उन्होंने N15 से N14 isotope जो है वो ऐड कर दिया उनके न्यूट्रिशन मीडियम में, और फिर उसको सेवरल जनरेशन्स तक ग्रो किया। अब उन्होंने क्या किया कि मल्टीपल जनरेशन्स के बाद जब N14 isotope वाले बैक्टीरिया को टेस्ट करने लगे तो क्या होना चाहिए था, अब तो मीडियम में सिर्फ एक ही तरह की नाइट्रोजन प्रेजेंट थी, वो थी N14 molecule. तो जो हमारा डीएनए आ रहा था बैक्टीरिया का उसमें भी सिर्फ एक ही तरह की नाइट्रोजन होनी चाहिए थी, N14 isotope की। लेकिन जब उन्होंने उस सैंपल की सेंट्रीफ्यूगेशन की तो उन्होंने क्या देखा कि उन्हें एक मिक्सचर मिला। सेंट्रीफ्यूगेशन में क्या होता है कि डेंसिटी के अकॉर्डिंग जो मॉलिक्यूल्स हैं वो अरेंज हो जाते हैं, सबसे लाइट ऊपर, उससे हैवी उसके नीचे, और सबसे हैवी सबसे नीचे। तो अब देखिए जो उन्होंने पेरेंट जनरेशन ली, ठीक है जी, जो पेरेंट जनरेशन ली उसमें सिर्फ और सिर्फ N15 वाला नाइट्रोजन सैंपल था, सबसे हैवी था वो मॉलिक्यूल, तो उसमें N15 वाला जो डीएनए था वो टेस्ट ट्यूब में सबसे नीचे सेटल हो गया। उसके बाद उन्होंने N14 वाली जो जनरेशन्स थी उनकी सेंट्रीफ्यूगेशन की। अब ये जो N14 generation का डीएनए सेपरेट हुआ तो वो N15 के ऊपर हुआ, ठीक है, यानी कि N15 bottom में था और N14 वाला जो डीएनए सैंपल था वो N15 के ऊपर सेटल हो गया। और जब उन्होंने उसकी और नेक्स्ट जनरेशन्स ली तो उन्होंने क्या देखा, जो सैंपल आया वो N14 वाले के भी ऊपर चला गया, यानी कि सबसे नीचे N15 वाला नाइट्रोजन था, फिर N14 वाला नाइट्रोजन हो गया, और फिर उसके ऊपर जो नेक्स्ट जनरेशन थी उनका उसके ऊपर डीएनए हो गया। तो इस रिजल्ट से क्या कंक्लूजन निकला कि दो जनरेशन्स के बाद जो पेरेंट डीएनए था या N15 वाला डीएनए था वो बचा ही नहीं था, ठीक है जी। ये देखिए, ये थी फर्स्ट जनरेशन जिसमें था पेरेंट डीएनए, पेरेंट डीएनए था N15 वाला। उसके बाद आ गई फर्स्ट जनरेशन जिसमें नए बने स्ट्रैंड आ गए, N15 और N14 दोनों ही थे, तो इसीलिए ये हो गया इंटरमीडिएट। और जब सेकंड जनरेशन आई तो उसमें जो पेरेंट डीएनए था या N15 वाला डीएनए था वो सेपरेटली बचा ही नहीं था, इसमें थे या तो इंटरमीडिएट डीएनए या फिर सिर्फ और सिर्फ N14 DNA.
और ये देखिए अभी हमारा कंक्लूजन क्या दिया हुआ है, This pattern could only be observed if each DNA molecule contains a template strand from the parental DNA. Thus, DNA replication is a semi-conservative. इस पैटर्न से हम लोगों को ये पता लगा कि ऐसा DNA का पैटर्न सिर्फ हमें तभी मिल सकता था कि अगर हर एक DNA molecule में एक पेरेंट स्ट्रैंड था, अगर हर एक DNA molecule में एक template strand intact था तभी हम लोगों को ये DNA pattern मिल सकता था। और इसी से कंक्लूजन निकला कि जो DNA replication है वो Semiconservative in nature है। तो आज के लिए बस इतना ही। मुझे उम्मीद है आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये क्लास पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल ParkWay को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.